दोस्तों आपका चैनल में एक बार फिर स्वाकत है आज मैं आपके लिए लेवल टू के नए सेंटेंसे लाया हूँ जिनका चुनाव मैंने बड़ी साथधानी से किया है इन वाक्यों की ट्रांसलेशन आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे की सेंटेंसे चाहे देखने में कैसे हूँ आप इनकी ट्रांसलेशन चुटकियों में बना सकते हैं वीडियो को ध्यान से बार-बार देखिएगा ताकि ये सेंटेंसे आपकी स्पोकेन इंग्लिश का एक अभिनिस्सा बन जाएं आए शुरू करते हैं और पहला वाक्ष प्रिया बिल्कुल चुप-चाप रही है प्रिया ले एपसलूटलिए स्टिल प्रिया ले स्टिल लाइक अर्थ लेटना होता है और लाइक ड्यल फ़र फॉर्म ले उता है इस्टिल यानि विदाव्ट एनी मोशन अगला वाक्ष वे सब को भूल कर एक दूसरे को देख्ते रहे ये ये स्टड staring at each other, oblivious to everyone else, they stood staring at each other, oblivious to everyone else, stare-kart घूरना होता है, oblivious यानि not realizing what is happening around you, यानि आपको पता नहीं चल पाता कि आपके चारों और क्या हो रहा है, अगला बाक, पल भर के लिए डर ने सुरेश को मौन कर दिया, for a split second, panic rendered सुरेश speechless, for a split second, panic rendered सुरेश speechless, panic का डर होता है, render का प्रयोग speechless की वर्व के रूप में हुआ है, अगला बाक, जिस दिन तुम पैदा हुए थे, वह हमारे जीवन का सबसे खुशी का दिन था, the day you were born was the happiest day of our lives, the day you were born was the happiest day of our lives, अक्सर पैरेंट्स अपने लाड़े या लाडली के लिए ये वाक्य बोलते हैं, अगला बाक, तुम एक अच्छे लड़के की तरह बड़े हो रहे हो, you are growing up to be such a fine boy, you are growing up to be such a fine boy, इसका भाव यह है कि यानि जैसे जैसे तुम बड़े हो रहे हो, तुम निखर कर एक अच्छे लड़के बन रहे हो, proud parents अक्सर ऐसा कहते हैं, अगला बाक, रवी ऐसा महसूस कर रहा था, मानो उसका एक हिस्सा काट दिया गया हो, रवी was feeling as if a part of him had been cut away, रवी was feeling as if a part of him had been cut away, अक्सर किसी निकट संबन्दी की मृत्यू पर लोग ऐसा कहते हैं, सुबह के सूरज ने लड़की को अपनी मद्दम रोशनी में नहला दिया, अगला बाक, सच्चा प्यार उसे नहीं मिला, true love did seem to elude him, elude का अर्थ जब कोई चीज आपसे दूर होती जाए, यानि उस कारण आप उसे पाना पाएं, इंग्लिश में से to be unattained by भी कहते हैं, next, वे एक दूसरे को बिना यकीन करते हुए घुरते रहे, they stared at each other disbelievingly, disbelief का आर्थ विश्वास ना करना, next, जिन हालात में हम जी रहे हैं, वे बहुत खतरनाक हैं, these are terribly dangerous times we are living in, आजकल हिंसा और आतंगबाद के समय में हम इस तरह के हालात की चर्चा करते हैं, दोस्तों उमीद करता हूँ कि ये वाक आपको पसंद आये होंगे, आप इसी तरह अपना सहयोग देते रहें, और मैं आपके लिए इसी प्रकार की आवश्यक समगरी बिलकुल मुफ उपलब्द कराता रहूँगा, अगली मुलाकात तक बेरा प्यार भराना मश्कार,